रिकॉर्डिंग भी मानते हैं। हमने ट्रेड प्लान को जो है ना वो बड़े अच्छे तरीके से देखा था अपनी प्रीवियस क्लास में। अभी जो है हम देखते हैं कि फैक्टर्स टू फोकस के कौन से फैक्टर्स हैं जिनको हमें फोकस करना चाहिए। तो यहाँ पे बहुत सारे जो माइंडसेट के हवाले से क्वेश्चंस हैं वो क्लियर हो जाएंगे। अगर फिर भी किसी का क्वेश्चन होगा तो वो एंड पे कर सकता है क्लास के, या जैसे ही मौका मिले। अच्छा, lack of discipline with strategy, इसका मतलब ये है कि हम कोई भी स्ट्रेटजी सीख लेते हैं या सीखने की कोशिश कर लेते हैं, लेकिन उसका डिसिप्लिन जो है ना वो हम ख़राब कर देते हैं। मतलब ये है कि अगर आप एक स्ट्रेटजी फ़र्ज़ किया आप प्राइस एक्शन ट्रेड कर रहे हैं, तो प्राइस एक्शन के साथ आपने कितनी ट्रेडिंग कर ली, क्या आपने 1000 ट्रेडिंग कर ली, 1000 ट्रेड्स ली, उससे 1000 ट्रेड्स ले ली आपने या 100 ट्रेड्स ली, तो वो क्या सारी की सारी जो है ना वो आपने एक ही डिसिप्लिन के साथ ली है। हम अपनी मर्जियां शामिल कर देते हैं, यानी हम स्ट्रेटजी से हटते हैं, जो स्ट्रेटजी का डिसिप्लिन होता है हम उससे हटते हैं और अपनी स्ट्रेटजीज को लेके आ जाते हैं उसके अंदर, अपने माइंडसेट को इन्वॉल्व कर लेते हैं उसके साथ। तो ये बड़ा एक जो है ना दागदार किस्म का कॉन्सेप्ट है कि कोई भी स्ट्रेटजी हो, वो मूविंग एवरेज को लेके हो, वो किसी इंडिकेटर को लेके हो, वो प्राइस एक्शन हो, वो स्मार्ट मनी हो, तो हम वहाँ पे जब अपनी राय कायम कर लेते हैं ना उसके साथ साथ, तो फिर वहाँ पे हम स्ट्रेटजी का डिसिप्लिन ख़राब कर देते हैं। तो इस वजह से जो है ना हमने बड़े लॉसेज उठाए हैं और लोग लॉसेज उठाते हैं। तो ये नहीं करना, जो आपकी स्ट्रेटजी हो उसको पहले जो है ना, बेशक वो आपने खुद से बनाई हो, मैं ये नहीं कहता कि वो जी प्राइस एक्शन ही हो या स्मार्ट मनी हो, उसको आपने एक कॉपी पे राइट डाउन करना है प्रॉपरली और उसके रूल्स को फॉलो करना है सख्ती के साथ। अब ये ना हो कि उसके 4 रूल्स पूरे हो रहे हैं, 3 पूरे नहीं हो रहे, 7 रूल्स थे तो आपने कहा जी ठीक है प्रोबेबिलिटी तो बनती है ना, ट्रेड ले लें, तो ऐसा नहीं करना बिल्कुल भी। जब तक आपके रूल्स पूरे ना हो, मैंने लास्ट टाइम यही बात की थी कि जब तक मार्केट के अंदर आपको सेटअप क्लियर ना मिले तब तक आपने जो है बिल्कुल भी उसको ट्रेड नहीं करना। तो आपने स्ट्रेटजी का जो डिसिप्लिन होगा उसको बिल्कुल ख़त्म नहीं करना। वो स्ट्रेटजी कोई भी हो सकती है, वो आपकी अपनी खुद साख्ता स्ट्रेटजी भी हो सकती है, वो आपकी प्राइस एक्शन भी हो सकता है, स्मार्ट मनी भी हो, कुछ भी हो सकता है। तो आपने उसका डिसिप्लिन ख़राब नहीं करना, आपने डिसिप्लिन ट्रेडिंग करनी है। आपका जो भी ट्रेड हो वो आपकी रूल्स के मुताबिक हो, रूल्स नहीं तोड़ने आपने बिल्कुल भी। नेक्स्ट जो चीज़ है जिस फैक्टर पे हमें फोकस करना है, getting out of trades too quickly. अच्छा, इसमें हम ट्रेड्स से बहुत जल्दी जो है ना वो एग्जिट कर जाते हैं। बहुत जल्दी मतलब ये कि हम अपना पोटेंशियल टारगेट एक माइंड में होता है कि हमारा पोटेंशियल टारगेट ये होगा, ठीक है, प्रॉफिट वाली पोजीशन को लेके मैं बात कर रहा हूँ कि प्रॉफिट वाली पोजीशन हमारी ब्लू पोजीशन चल रही है, तो हमारा पोटेंशियल टारगेट था फर्ज किया 5% का या 7% का हमारा टारगेट था, तो हम क्या करते हैं 1% या 1.5% या मे बी 0.5% भी जो है ना वो हम ट्रेड क्लोज कर देते हैं कि जी बस ठीक है प्रॉफिट आ गया, इनफ है। हम इस तरह छोटी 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 ट्रेड्स करते जाते हैं, छोटे छोटे प्रॉफिट लेते जाते हैं। लेकिन इसके साथ अगला पॉइंट करते हैं holding position too long, loss वाली जो पोजीशन है उनको हम ज़्यादा देर तक होल्ड कर लेते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना। लॉस वाली पोजीशन को जल्दी कट करना है आपने, ठीक है। प्रॉफिट वाली पोजीशन को वो तो आपकी साइड पे चल रही है ना प्रॉफिट वाली पोजीशन, तो उसको तो आप होल्ड कर सकते हैं, चलने दें उसको 5% 7%, मतलब जो भी आपका एक टारगेटेड एरिया है उस एरिया तक जो है ना उसको आप चलने दें। तो आपने बिल्कुल भी जो है ना इसको जो हमारी प्रॉफिट वाली ट्रेड्स हैं उनको जल्दी कट नहीं करना, जो लॉस वाली है उनको हम क्या करते हैं, हमारा प्रॉफिट हो रहा था 0.5% और हम लॉस जो है वो 5% तक 10% तक, और बाज़ औक़ात जो है ना वो हम पूरी के पूरा अकाउंट जो है वो एक ही ट्रेड में उड़ा देते हैं। तो ऐसा आपने बिल्कुल नहीं करना। जो लॉस वाली पोजीशन है उनको जल्दी से जल्दी कट करने की कोशिश करनी है, उनके पॉइंट्स ढूंढने की हम इस पॉइंट पे इसको जल्दी से जल्दी क्लोज कर सकें। प्रॉफिट वाली पोजीशन को आपने जो है ना वो रन करना है, उनसे मैक्सिमाइज जो है ना अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना है उन पोजीशन के साथ। अच्छा, नेक्स्ट जो है वो skipping trades with fear of loss. आपने ट्रेड्स जो है वो लॉस के डर से स्किप नहीं करनी। मतलब ये कि आपको एक सेटअप मिल रहा है, आपको एक सेटअप मिल रहा है, ये कह रहे हैं, मैं सॉरी क्वेश्चन ले रहा हूँ, I suffering from this problem. जी ये प्रॉब्लम बहुत कॉमन है, काफ़ी सारे लोग, काफ़ी सारे नहीं ज़्यादातर लोग इसका शिकार होते हैं, थोड़े लोग हैं जो इसको नहीं देखते। एक्चुअली मैंने ये जो पहली चीज़ कही थी ना कि lack of discipline with strategy, तो वही चीज़ इसके अंदर इन्वॉल्व होती है। आपको अपनी स्ट्रेटजी पे यकीन नहीं होता, या आप जो है ना अपनी स्ट्रेटजी को अगर यकीन नहीं होता तो फिर आप ट्रेड क्यों करते हैं, पहली चीज़, ठीक है। तो पहली चीज़ ये है कि खुद पे अपनी स्ट्रेटजी पे यकीन बनाएं। जब आपका यकीन बन जाए, मैंने लास्ट टाइम क्लास में जब हम ट्रेड प्लान कर रहे थे तो उस टाइम भी आप लोगों को यही बताया था कि सबसे पहले आपने होमवर्क करना है, अपना स्किल लेवल जो है उसको चेक करना है, डेमो अकाउंट्स पे उसको टेस्ट करना है। टेस्ट करने के बाद जब आपका यकीन बन जाए, इतना यकीन हो जाए कि आपको ट्रेड लेने से पहले सोचना ना पड़े, जब आपके रूल्स पूरे हो रहे हों तो आप ट्रेड कर लें, ट्रेड ले लें। जब आप ट्रेड ले लेते हैं तो उसके बाद आपके दो ही ऑप्शन होते हैं, आपके बड़े क्लियर होते हैं, ट्रेड लेने से पहले ही वो चीज़ें क्लियर होती हैं सेटअप में, या स्टॉप लॉस होगा या टेक प्रॉफिट होगा। तो अगर आपका स्टॉप लॉस हो रहा है तो वो कितना हो रहा है और टेक प्रॉफिट जो हो रहा है वो कितना हो रहा है। तो आपने कोशिश करनी है कि मिनिमम, मैंने उस दिन भी आपको बताया था कि रिस्क टू रिवार्ड जो होगा वो आपका 1:3 होगा, 3 से कम आपने नहीं लेना, ठीक है। ऐसी ट्रेड ही नहीं करनी जिसमें आपका 1:3 से कम जो है ना वो रिस्क टू रिवार्ड बन रहा हो। आपको सेटअप्स मिल जाएंगे, 1:2 वाला भी मिल जाएगा, मे बी 1:1 वाला भी मिल जाएगा, लेकिन आपने वो ट्रेड नहीं करना, ठीक है।
एक्चुअल में जो है ना स्मार्ट मनी और जब हम प्राइस एक्शन को कंपैरिजन करेंगे तो फिर मैं आपको यही चीज़ें वहाँ पे क्लियर करवाऊंगा कि हमें क्यों इस साइड पे आना चाहिए प्राइस एक्शन को छोड़ के, अदरवाइज दोनों स्ट्रेटजीज बहुत कमाल है। अच्छा, तो इसमें क्या होगा कि आपने लॉ जो है ना अपनी स्ट्रेटजी से बिल्कुल भी हटना नहीं है, अपनी स्ट्रेटजी को जो है ना वो मजबूती से पकड़े रखना है और रिस्क टू रिवार्ड मैनेज करना आपने, ये सारी की सारी प्रॉब्लम खुद ही मैनेज हो जाएगी। रिस्क टू रिवार्ड जिस दिन आपको मैनेज करना आ गया, आप उस दिन से प्रॉफिटेबल ट्रेडर हो गए। अच्छा, उसके बाद skipping trades with fear of loss, ये मैंने भी आपको डिस्कस किया कि आपने लॉस के डर से, देखें ना, जब आपका सेटअप क्लियर हो, आपको पता हो कि मेरी ट्रेड पे 1% रिस्क है, इससे ज़्यादा नहीं है, या 2% रिस्क है। अगर मेरे पास $1000 है तो मैं उसमें मैक्सिमम एक ट्रेड पे $10 ही लॉस कर सकता हूँ, तो फिर उससे ना आपकी जहनी हालत ख़राब होगी, ना आप टेंशन में आएंगे, ना ही आपको कोई मसला होगा, क्योंकि आपका एक जो है डिफाइंड स्टॉप लॉस होगा कि इस ट्रेड पे मुझे $10 का लॉस होगा मैक्सिमम, ठीक है। अगर प्रॉफिट आता है तो 30 लेवल का या 40 लेवल का या 50 लेवल का, सॉरी $50 का प्रॉफिट हो जाएगा। तो आपने सबसे पहले जो है ना अपना स्टॉप लॉस डिफाइन करना है, प्रॉपर ट्रेड सेटअप डिफाइन करना है। उसके बाद जब आप ट्रेड करें तो आपके दिल में ये खौफ ना हो कि मेरे जितना लॉस हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। जब आपका स्टॉप लॉस डिफाइंड होता है तो फिर आपके दिल में खौफ होता ही नहीं है, ठीक है। तो आपने कॉन्फिडेंस के साथ ट्रेड करना है कि जी लॉस के डर से जो है ना वो आपने कोई भी सेटअप स्किप नहीं करना अगर आपके रूल्स पूरे हो रहे हैं। अगर रूल्स पूरे नहीं हो रहे तो फिर इस डर से सेटअप को स्किप नहीं करना कि वो आपका लॉस हो जाएगा, बल्कि वो आपका जो डिसिप्लिन होगा वो खराब हो जाएगा। तो इसलिए जो है ना आपने नहीं करना। कॉन्फिडेंस होना चाहिए विद कैलकुलेटेड, जी बिल्कुल कॉन्फिडेंस आ जाता है जब आपका रिस्क कैलकुलेटेड हो। मसला ही सबसे बड़ा यही है कि हमें रिस्क का ही नहीं पता होता कि हमारी ट्रेड पे रिस्क कितना है। हम ट्रेड ओपन करते हैं, ट्रेड ओपन करने के बाद हमें पता ही नहीं होता कि हमारा रिस्क कितना है ट्रेड के ऊपर। हमारा जब वो लॉस में चल रही होती है फिर हम परेशान होते हैं जी हमारा इतना लॉस चल रहा है, ये आएगी नीचे या नहीं आएगी, ऊपर जाएगी या नहीं जाएगी। तो इस तरह की सिचुएशन जो है ना फिर वो नज़र आ रही होती हैं। इसलिए सबसे पहले जो है ना मैंने ट्रेड प्लान जब आपको दे रहा था तो मैंने यही बात बताई थी कि कैलकुलेटेड रिस्क हो आपका 1%, 2%, 3%, ठीक है, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी ना हो। और जो न्यू ट्रेडर्स हैं वो 1% से बिल्कुल भी जो है ना वो उसको ज़्यादा ना करें रिस्क को। अच्छा, नेक्स्ट जो हमारे पास फैक्टर है वो है getting into more trades that you should. आपने फर्ज किया आपको दो सेटअप्स अच्छे मिल रहे थे, लेकिन आपने क्या किया, अच्छा इसमें दो तरह से मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ कि एक तो आपको सेटअप्स दो अच्छे मिल रहे थे, आपने वो भी लिए, फिर उसके साथ साथ आपने जब वो देखा कि जी वो प्रॉफिट में आ गई हैं दोनों ट्रेड, तो आपने धक्के से ही जो है ना वो दो चार और लगा दी, वो पिछली तो प्रॉफिट में ही चल रही हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना आपको कंफर्म ट्रेड्स की तरफ जाना चाहिए, धक्के से जो है ना वो ट्रेडिंग नहीं करनी चाहिए। दूसरी चीज़ यही है कि आपकी एक ट्रेड लॉस में गई है, फ़र्ज़ किया आपने 1% रिस्क लिया था एक ट्रेड पे, तो वो लॉस में चलेगी, आपकी ट्रेड ना लॉस में चल रही है, तो अभी थोड़ी मार्केट लॉस में तो आप एक ट्रेड ऊपर से और ऐड कर देते हैं ताकि एवरेज होके निकल जाएगा। फिर आप एक और ट्रेड ऐड कर देते हैं तो फिर एवरेज होके निकल जाएगा, फिर आप और ट्रेड ऐड करते हैं, फिर और ट्रेड ऐड करते हैं। इस तरह क्या करते हैं, जहाँ पे जिस ट्रेड पे आपने 1% रिस्क लेना था वहाँ पे आप 5 ट्रेड या 7 ट्रेड्स ऐड करके वो 5 to 7% जो है ना वो रिस्क इंक्रीज कर लेते हैं। और फिर मरना एक ये भी होता है कि वो जो हम ऊपर वाली ट्रेड्स ऐड कर रहे होते हैं उनके लॉट साइज जो है ना वो बढ़ा देते हैं, मार्टिंगल यूज करते हुए उनके लॉट साइज बढ़ा देते हैं। फिर वो जहाँ पे हमारा 1% लॉस होना था वहाँ पे एक ही ट्रेड में 10% लॉस हो जाता है, जबकि हमने सोचा ये होता है कि हम 1% जो है ना वो लॉस करेंगे अपने ट्रेड का। तो इस तरह से आपने बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आप लेयर्स में ऐड करना भी चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आप लेयर्स में ऐड करें भी, तो फिर भी ये कैलकुलेटेड होना चाहिए। फ़र्ज़ किया मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, अगर आपको लग रहा था ना कि ये हमारा, यार ये पता नहीं क्यों नहीं लग रहा रेजर, ये ना थोड़ा सा मसला आ रहा है, पता नहीं क्यों नहीं चल रहा। अच्छा चले मैं आपको वैसे बता देता हूँ कि आपको लग रहा था ना कि ये हमारा जोन है, फर्ज किया 40 पिप या 50 पिप का एक जोन बन रहा है हमारा ऊपर, तो इतना बड़ा स्टॉप लॉस बन रहा है, तो हम चाहते हैं कि ज़रा जो है ना हम इस जोन को पूरे को जो है ना वो अच्छे से ट्रेड कर लें। तो उसके अंदर आप इस तरह से कर सकते हैं, लेयर्स ऐड कर सकते हैं। फिर लेयर्स को आपने इस तरह से नहीं करना कि हर ट्रेड पे 1% डाल देना। अगर आप टोटल 2% लेना चाहते हैं तो 2% को आप 5 पे डिवाइड कर लेंगे। अगर आपने 5 लेयर्स करनी है ऐड, तो 5 लेयर्स पे अगर आप उसको डिवाइड कर लें, फिर उस हिसाब से जो है ना वो अपना आप स्टॉप लॉस के साथ जो है ना वो लॉट साइज जो होगा वो उन लेयर्स में जो है ना वो पुट इन कर लेंगे। यानी अगर आप 5 ट्रेड्स करना चाहते हैं तो वो जो आपने 2% ट्रेड करनी थी उसी को 5 में डिवाइड करके ट्रेड करें लेयर्स बना के। इस तरह ना हो कि आपने 1% पहले कर दिया, फिर 1%, फिर 1% या फिर 2% लगा दिया, फिर 3% लगा दिया, फिर आप स्टॉप लॉस के पास गए तो वहाँ पे इकट्ठा ही पूरा अकाउंट ही लगा दिया कि जी अब यहाँ से तो वापस आएगी आएगी। तो ऐसा आपने बिल्कुल भी नहीं करना। अच्छा, मेरे ख्याल में ये वाले जो पॉइंट्स हैं वो आपको क्लियर हो गए होंगे कि हमने एक तो अपनी स्ट्रेटजी का जो डिसिप्लिन है उसको बिल्कुल ख़राब नहीं करना, दूसरा हमने जो लॉस वाली ट्रेड्स हैं उनसे जल्दी निकलना है, जो प्रॉफिट वाली ट्रेड्स हैं उनको हमने होल्ड करना है, अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना है, लॉसेस को मिनिमाइज करना है। उसके बाद जो है लॉस के डर से हमने अपने अच्छे सेटअप्स को स्किप नहीं करना। हमारा जो रिस्क है वो बड़ा कैलकुलेटेड होना चाहिए, तो हमें बिल्कुल भी जो है ना वो लॉस का डर नहीं होगा।
उसके बाद जो है ना हमें ज़्यादा ट्रेड्स में एंट्री नहीं करनी। अगर हमें लगता है कि जी हम जो है ना ये ट्रेड अगर लॉस की तरफ चल रही है तो हमने लेयर्स ऐड नहीं कर देनी, अगर करनी है तो वो पहले से डिसाइडेड हो कि जी हम यहाँ पे ये वाली जो है ना वो लेयर्स ऐड करेंगे। तो ऐसे नहीं करना है कि एक ही ट्रेड पे जो है ना वो पूरे का पूरा अकाउंट लगा दें। उसके अलावा अगर हमारी कोई ट्रेड प्रॉफिट में आ भी गई तो हमने किसी दूसरे पेयर्स के अंदर जो है ना उसको बिना सेटअप्स देखे जो है ना या ट्रेड प्लान के हमने ट्रेड नहीं कर देना जी हमारी पहली तो प्रॉफिट में चल रही है तो हम जो है ना नेक्स्ट लॉस क्यों करें, सॉरी हम प्रॉफिट क्यों बुक करें, तो हमें लॉस ही करना है तो फिर हम और ट्रेड जो है ना वो ऐड करें, कोई बात नहीं यार वो प्रॉफिट में चल रही है तो ये लॉस में भी चली गई तो कुछ नहीं होगा। अच्छा, उसके बाद अगर हमें लॉस हो जाते हैं तो हमें किस तरह से उनको रिएक्ट करना है लॉस को। जो स्किलफुल ट्रेडर्स होते हैं treat losses as an opportunity to learn and improve their skill. यानी अगर आपका लॉस हो जाता है तो मैंने ट्रेड प्लान के अंदर आपको चीज़ क्लियर की थी कि आपने जर्नल बनाना है उसका, ठीक है, आपके पास रिकॉर्ड होना चाहिए पूरे का पूरा कि आपने किस बेस पे ट्रेड ली थी और आपका लॉस किस वजह से हुआ। तो आपने वो जो है ना अपनी स्किल को इम्प्रूव करने के लिए उसकी वजह फाइंड करनी है। उसके बाद जो है ना उसको आपने अपने दिमाग में बिठा लेना कि मुझे लास्ट टाइम इस तरह के सेटअप पे इस वजह से लॉस हुआ था, तो आपने वो वाला जो पॉइंट होगा ना उसको भी नोट करना है। तो इससे आपकी क्या होगा, एक तो लर्निंग बढ़ेगी और दूसरा जो है ना आपकी इम्प्रूवमेंट आएगी स्किल के अंदर। तो आपने जो लॉस होंगे, जो स्किलफुल ट्रेडर्स होते हैं वो लॉसेस को लर्निंग की अपॉर्चुनिटी के तौर पे और अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। दूसरी चीज़ है लॉस जो है उसको आपने बिल्कुल अपने कंधों पे सवार नहीं कर लेना। लॉस जो होता है वो opportunity to become more successful and more skillful, ज़्यादा कामयाब और ज़्यादा स्किलफुल बनाने के लिए एक अपॉर्चुनिटी होती है, तो हमें उसको ग्रैब करना है उस अपॉर्चुनिटी को। अगर हमारा कभी लॉस हो भी जाता है, अल्लाह ना करे किसी का हो, तो उससे हमने बहुत कुछ सीखना है। ये ना हो कि हम एक ट्रेड पे पूरा अकाउंट उड़ा दें, हम कुछ सीखे भी ना। अगर आप 1% ट्रेड करेंगे ना तो मैं गारंटी से कह सकता हूँ, कभी भी आपका अकाउंट जो है ना वो वॉश नहीं होगा। मैंने पहले भी अपने प्रीवियस क्लासेस में यही बात हमेशा कहता हूँ कि 1% रिस्क के साथ अगर किसी का अकाउंट वॉश हो जाए तो वो ज़रा अपने अकाउंट की हिस्ट्री मुझे दिखाए और मैं उसके साथ जो है ना वो कोऑपरेट कर दूंगा कि जी ये आपका इतना लॉस जो है ना अगर 1% से हो गया है तो ये मैं आपको दे सकता हूँ 1:3 मिनिमम जो है ना उसका रिस्क रिवार्ड हो, तो उसको जो है ना मैं उसका लॉस दे दूंगा अगर किसी का 1% के साथ हो जाए। क्योंकि 100 ट्रेड्स होती हैं, अगर आपने अपना कैपिटल उड़ाना भी हो तो 100 ट्रेड्स होती हैं। अगर आपने रिस्क रिवार्ड मैनेज किया हुआ है ना तो 100 में से आप 10 ट्रेड्स या 20 ट्रेड्स भी जीत जाएं तो वो लॉस नहीं होता आपका, बहुत लंबे अरसे तक आपका अकाउंट चलता है। तो उससे आप हर रोज़ जो है ना वो नई चीज़ें सीखते हैं, हर रोज़ हर ट्रेड में नई नई चीज़ें सीखते रहते हैं। तो ऐसा नहीं होता है कि आपने जो है ना वो $100 अकाउंट में डाले, एक ट्रेड पे 50 का लॉस किया, अगली ट्रेड पे 30 का किया, अगली ट्रेड पे 20 का किया, 3 ट्रेडों में अकाउंट वॉश। तो इस तरह से क्या होता है कि आप ना कुछ सीख सकते हैं और ना ही कभी भी आप सीख सकेंगे कुछ।
तो आपका जब रिस्क कैलकुलेटेड होगा, मनी मैनेज्ड होगी आपकी, तो फिर जो है ना आप बहुत कुछ सीख सकेंगे। इसलिए 1% से आप इंक्रीज ना किया करें, कम से कम 100 ट्रेड्स होगी ना, 100 में से आप जो है ना वो 30-40 भी जो है ना वो विन करेंगे ना ट्रेड शुरू में, आपकी एक्यूरेसी ज़्यादा नहीं होगी। जब आप थोड़ी ट्रेड पे विन करेंगे ना, लेकिन फिर भी आपका अकाउंट वॉश नहीं हो, लेकिन उस दौरान तक आपको 100 सेटअप जब आप बना लेंगे ना, 100 सेटअप बेहतरीन किस्म के 100 सेटअप बना लेंगे, तो वहां तक आप जाते जाते वैसे ही ट्रेडिंग सीख जाएंगे सारी की सारी। तो हमारे अक्सर लोग क्या करते हैं, वो 100 ट्रेड्स नहीं करते सेटअप्स के साथ, ठीक है। वो क्या करते हैं, 2 या 3 ट्रेड सेटअप के साथ, 15-20 जो है वो बिना सेटअप्स के अकाउंट वॉश और वो गए। तो इस तरह से नहीं सीख सकते। आपने हमेशा जो है वो 1% इसके साथ काम करना है और कोशिश करनी है कि ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेडिंग की जाए। जब वो ज़्यादा से ज़्यादा आप ट्रेडिंग करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आप सेटअप्स बनाएंगे, तो फिर आप जो है ना वो ऑटोमेटिकली सीखते जाएंगे और आपका लॉस भी नहीं होगा। ये आजमूदा फार्मूला है मेरा। उसके बाद जो है यहाँ तक अगर किसी को कोई क्वेश्चन क्लियर ना हुआ हो, कोई बात क्लियर ना हो, कोई बंदा कोई क्वेश्चन करना चाहता हो तो वो पूछ सकता है, क्योंकि हमारे पास थोड़ा सा टाइम थोड़ा सा बचा है, तो मैं अगला टॉपिक जो है ना वो अभी स्टार्ट नहीं करता।